आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। गाइस एक और वीडियो टॉपिक है कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन स्कैम को लेकर। क्योंकि if you see on YouTube तो हम लोगों को ऐसे बहुत सारे लोग इस वक्त अभी अभी आ रहे हैं। एंड uh, एक तरह से ये बताया जा रहा है कि carbohydrate is our enemy and protein is our friend. और होता ये है कि जब कभी भी ये दो चीज़ सामने आती है तो प्रोटीन के आ, मतलब कुछ ना कुछ तो हमको प्रोडक्ट देखने को मिलता ही है। तो एक प्रोडक्ट सामने अगर आ, हमारा अगर सामने कभी अगर आ रहा है तो that means कि <coughs> what we can understand कि आ, क्या है इसके पीछे। तो यहाँ पर सबसे पहली बात तो दो चैनल्स है जो डायबिटीज़ को, तीन चार चैनल्स है और भी जो डायबिटीज़ के ऊपर पर्टिकुलरली वीडियो बनाते हैं, जिनका कुछ का मेन एम है कि डायबिटीज़ को हटाना। बहुत अच्छी बात है क्योंकि डायबिटीज़ हटेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इश्यूज़ हो रही है डायबिटीज़ को लेकर। तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि डायबिटीज़ को हटाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन डायबिटीज़ को जो चीज़ें हटाने वाली है, इन्होंने जिस चीज़ों को आगे किया है वो मैं बोल रहा हूँ वो गलत भी नहीं है। यानी कि इनका जो चैनल पे बताते हैं कि कार्बोहाइड्रेट जब आप शुगर में हो, कार्ब लेस करो और प्रोटीन बढ़ा दो। यहाँ पर ये लोग बिल्कुल सही है और मेरे को इनका प्रोडक्ट के बारे में नहीं पता कैसे, तो मैं उसके बारे में कुछ भी बोलना नहीं चाहूँगा। यहाँ पर अब बात ये है कि आ, देखो अभी कोई अच्छा चीज़ अगर कोई बेच रहा है that is good, because हम ये नहीं बोल सकते कि क्योंकि हर एक का you know हर कोई you know business कर सकता है। अगर कोई अच्छा चीज़ बेच रहा है तो they can do it. लेकिन एक चीज़ है जो मैं उनको गलत नहीं बता रहा हूँ, एक चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ which you don't know about this thing. तो इस तरह से अगर हो गया, अगर उन्होंने अगर ये बोल रहे हैं कि कार्ब्स एंड प्रोटीन के बारे में जो बोल रहे तो वो हिसाब से, और एक तरह से कैलकुलेशन भी बोलता है ना कि आपको कैलकुलेशन करके काउंट करके खाना है कि इतना कार्ब्स इतना कैलकुलेशन, ये सारे वेस्टर्न की तरफ चले गए, ये सारे वेस्ट की तरफ हो गया। देखो वेस्ट बहुत जगह पे सही भी है, कुछ जगह पे रॉन्ग भी है। उनका इम्यूनिटी बहुत लो है, लेस है। एंड यहाँ पर देखो बात क्या आती है कि जब भी भी आपको ऐसा लग रहा है कि you having a diabetes issue, तो इसका रीज़न ये नहीं है कार्बोहाइड्रेट। मैं आपको अभी बता रहा हूँ कि किसका रीज़न कार्बोहाइड्रेट कब है वो भी आपको बताऊंगा। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आप ये प्रोटीन ज़्यादा इंटेक कर लिए तो उसके भी बहुत सारे अलग अलग इश्यूज आने वाले टाइम में आएंगे।
यहाँ पर जो मैं ये वीडियो जो मैं देखा तो उसके अंदर सिर्फ यही चीज़ दिखाई दे रही है कि फ्रॉम बिगनिंग, कि बचपन से ही अभी हमको ऐसा डाइट करना लेना चाहिए। तो इसका मतलब हो क्या गया कि नेचर फेल हो गया, यानी कि जो नेचर है, हमको मालूम है नेचर ने ग्रेन्स दिए हैं, उसमें सारे चीज़ें मिक्स है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, सब चीज़ें मिक्स होकर हमको मिलता है। तो यहाँ पर एक चीज़ ये हो जाएगा कि गॉड देखेगा कि अरे इंसानों ने तो मेरा गलती फाउंड कर लिया, मतलब कि अरे मुझे जो प्रोटीन डाल के देना चाहिए था, सिर्फ आइसोलेट प्रोटीन देना चाहिए था, मैंने तो बहुत बड़ा गड़बड़ कर दिया। तो अभी मैं नया अभी एक काम करता हूँ, मैं अभी नए से ग्रेन्स बनाने को देखूँगा। <coughs> तो ये अभी शायद गॉड एक नया री इन्वेंट अभी शायद करेंगे इसके बाद में। देखो ये ऐसा है कि अभी जो है पूरी तरह से आप अनाज का दुश्मन बन गए। अनाज, मैं ये बोल रहा हूँ कम की क्यों खाना है, कम भी क्यों खाना है। अगर आप बोल रहे हो कि कैलकुलेशन करना, एक ही चपाती है, एक चपाती में किसका पेट भरेगा? मुझे, मैं अगर अपनी बात करूँ ना, एक टाइम पर मैं तेरह चौदह पंद्रह रोटी में खाता हूँ तभी भी मेरा पेट नहीं भरता। इसका मैं रीज़न बताऊँगा कि मेन क्या है। एक चपाती के अंदर आप डायबिटीज़ के अंदर कैसे निकालोगे, मेरे को एक बात बताओ। That's the reason I actually देखो you know किस किस का लाइफ बहुत बेकार है। ये बात सही है कि भाई आपका चपा डायबिटीज़ है तो आपको कम ही रोटी खाना पड़ेगा, लेकिन डायबिटीज़ नहीं है तो आप उसके बाद भी यही आ रहा है कि आपको रोटी कम ही खाना पड़ेगा। ये it is what it is जो वेस्टर्न साइंस है कि काउंट करके खाना, आपको कार्बोहाइड्रेट देखना पड़ेगा, अरे इतना कार्बोहाइड्रेट है, तो आपको सभी चीज़ें काउंट करके खाना है। It's all are bullshit. इस वजह से आज आप देखो वेस्ट के कितने हेल्थ में प्रॉब्लम्स है, उनकी इम्यूनिटी कितनी डाउन है। तो एक चीज़ जो है, अभी ये इनका मैं बात नहीं करूँगा because ये लोग ठीक है, अभी ये लोग देखो डायबिटीज़ हो जाने के बाद में अगर आप शुगर नहीं लेंगे, कार्बोहाइड्रेट को लेस करेंगे तो आपका ज़रूरत है, वो आपको करना पड़ेगा। बट अगर आप नॉर्मल एक लाइफ में हो तो आप चाहते हो कि आपको सभी चीज़ खाना, मैं प्रोसेस फूड को और आर्टिफिशियल फूड को अलग कर रहा हूँ, घर का खाना बात कर रहा हूँ जिसमें आप सभी ग्रेन्स खा सकते हो, कोई कोई रोक टोक नहीं है। खाली एक चीज़ है जिसके बारे में मैं बताऊँगा, राइस है, उसको आप थोड़ा ज़्यादा अवॉइड करो because rice क्या करता है, फैट बढ़ाता है। मैं देखा इसका मसल्स में ज़्यादा काम नहीं है। चपाती रोटी जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, if you are, अभी तुमको बता रहा हूँ कि तुम कैसे कैसे तुम्हारा ये कोई दुश्मन नहीं है, कितने भी अनाज है कोई तुम्हारा दुश्मन नहीं है, रोटी गेहूँ सब everything is good, millets everything is good. ये कब दुश्मन बन जाएगा तुम्हारा, जब तुम सेडेंट्री लाइफस्टाइल में जाते हो।
सेडेंट्री लाइफस्टाइल का मतलब मैं तुमको अभी बताता हूँ। अभी सेडेंट्री लाइफस्टाइल नहीं है तो अभी एक और लोग आएँगे कि बोलेंगे, मैं ये, मुझे ये समझ में नहीं आता कि जो भी ये लोग आएँगे जिम को ही क्यों फिटनेस के साथ में जोड़ दिया गया। जिम को ही, जिम का मतलब मालूम है क्या है? जिम का मतलब है कि तुमको एक तरह से वो जिम तुमको ना डिपेंडेंट बना देता है कि तुमको उधर जाना पड़ेगा, पर्टिकुलर प्लेस पे जाना पड़ेगा, फीस देना पड़ेगा। जिम का फीस कितना है? जिम का फीस तुमको, तुमको पता होगा ना कितना फीस है। तुम्हारा मंथली कुछ ना कुछ कम से कम तो भी पैसा तो तुम्हारा जाएगा। जब तुमको फ्री का हर चीज़ तुमको मिल रहा है तो क्यों तुम वो नहीं ले पा रहे हो? I am talking about natural exercise. Gym is nothing related to health. स्कॉ तुम्हारा वो बेंच मारने से, ये मारने से कोई हेल्थ नहीं भाई, वो सिर्फ एक मसल्स पे प्रेशर डालता है। और मसल्स पे प्रेशर डाल के क्या करता है वो? अपना साइज़ को बढ़ाता है। आपको समझना है कि आपकी जो बॉडी होती है ना वो लीन होनी चाहिए, परफेक्ट लीन होनी चाहिए, पतला भी नहीं और ज़्यादा साइज़ भी नहीं ना। आपका चेस्ट, आपका अगर आइडल चेस्ट साइज़ 41 है तो 41 ही रहना चाहिए, वो 43 44 हुआ that will be a problem. तो आप अपने आप को फिट ये नहीं बोल सकते। अगर आप लीन, जब तक आप लीन नहीं हो तब तक आप अपने आप को फिट नहीं बोल सकते। कोई भी हो, आप मोटे हो, कुछ भी हो, आपने आपके अंदर ताकत, आप एक्सरसाइज करोगे नंबर्स बढ़ेगा तो डेफिनेटली आपका थोड़ा स्ट्रेंथ भी बढ़ेगा, बट उसमें आप फिट हेल्दी नहीं हो जाते। लीन ही एक बॉडी, एक ऐसा बॉडी है जो आपको हेल्दी बनाता है। Do natural exercise like pushups, pullups and running, enough है। And anulom vilom you can add it. तो अगर मान लो कि अगर यही चीज़ अगर आप शुरुआत से करने चालू कर दिया, अगर आप नेचुरल एक्सरसाइज करते हो तो आपके लिए ये कोई नहीं मैटर करता कि आपको एक प्रोटीन इतना लेना है। आप you can eat whatever you want. आप खाली एक काम कर दो, आपके सेकेंड प्लेट के अंदर सलाद ऐड कर लो, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं करना है आपको। तो अगर आप डायबिटीज़ नहीं हो, आप अभी से क्या कर लो, एक्सरसाइज चालू कर लो। रेगुलर एक्सरसाइज एक डिसिप्लिन बनाओ, रेगुलर एक्सरसाइज चालू कर लो, जिम मत जाना, रेगुलर एक्सरसाइज कर लेना। तुम्हारा उससे तुम्हारा फिटनेस तुम्हारा डेवलप होगा और आने वाले तुम सिक्सटी सेवेंटी ईयर्स में भी ना तुम बिंदास सब खा सकते हो यार, तुमको कोई भी रोक नहीं होगा कि तुमको ये कम खाना है, तुमको प्रोटीन इतना लेना है, तुमको कब, ये सारे बिजनेस मार्केटिंग है अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए और कुछ भी नहीं।